आप सभी में प्रोडक्ट के ऊपर या किसी शॉपिंग एप पर 99, 199, 299, etc. देखा होगा और क्या आपको बता है ऐसा क्यों लेखा होता है? यह उनकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी होती है हम सभी को अट्रेक्ट करने के लिए जिससे उनके सेल्स भी बढ़ते हैं इसे और्ट प्राइसिंग कहते हैं यह हमारे माइन्ड पर साइको लोजिकल इफेक्ट करता है यह हमें पता होता है कि यह 200 की है लेकिन फिर भी हमें कम रुपे का लगता है मान लो एक प्रोडक्ट की प्राइस है 199 और दूसरी जगह सेम प्रोडक्ट की प्राइज है 201 तो हमें 199 वाला प्रोडक्ट सस्ता लगेगा बलकि उनमें सिर्फ 2 रुपए का अंतर है और अगर एक प्रोडक्ट की प्राइज 175 है और दूसरे प्रोडक्ट की प्राइज 199 है तो वो हमें लगवक सेम प्राइज का ही लग लेकिन वहीं 199 की जगह 201 रुपीज का है तो हमें ये लगेगा कि ये तो 200 पार है और ये 200 के अंदर वो सेल बढ़ाने के लिए सिर्फ एक रुपय कम करते हैं लेकिन वो हमें ज्यादा सस्ता लगता है